ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। प्रदेश में अर्ली प्रजाति के गेहूँ व धान की उन्नत बीज को बढ़ावा देने पर जोर दिया जा रहा है। इस काम में बिलासपुर कृषि अनुसंधान केंद्र द्वारा गेहूँ की नई प्रजाति अनुष्का सीजी एक हजार उनतीस विकसित की गई है। वहीं ग्राम सोमनी में उन्नत कृषक संजय कश्यप ने अपने खेत में इस प्रजाति के बीज का उपयोग किया है। उम्मीद है कि गेहूँ की बम्पर पैदावार होगी। लहलहाती फसल एवं देखने के लिए किए गए प्रबंधन को देखने अखिल भारतीय गेहूँ अनुसंधान केंद्र करनाल के तीन कृषि वैज्ञानिक डॉक्टर आर पी मीणा के नेतृत्व में सोमनी पहुँचे। उनके साथ बिलासपुर से कृषि वैज्ञानिक ए पी अग्रवाल भी थे। इन कृषि वैज्ञानिकों ने सोमनी में उन्नत कृषकों को उन्नत बीज के उपयोग पर जोर देते हुए कहा कि छत्तीसगढ़ में कम उत्पादन की बड़ी वजह देरी से बुआई है। प्रयास हो कि 15 नवंबर से 15 दिसंबर के बीच बुआई पूरी कर ली जाए, जिससे अच्छी फसल होने की उम्मीद होती है। वहीं इन वैज्ञानिकों ने गेहूँ की फसल के रख रखाव को लेकर किसानों के लिए अपनी अपनी बातें रखी।
देखिए हम लोग All India Wheat and Barley Improvement Project के तहत यहाँ पर इस विश्वविद्यालय के अंदर जो हमारे ट्रायल्स लगे हुए, एक्सपेरिमेंट लगे हुए हैं, उनको निरीक्षण करने आए थे। तो ये जो विश्वविद्यालय है किसानों के बीच में आके जो काम करते हैं, तो यहाँ पर काफ़ी प्रोग्रेसिव फार्मर्स जो इस गांव में रहते हैं उनके फील्ड्स पर हमने देखा कि वो किस तरह से गेहूँ कर रहे हैं और उस उनके बारे में उनके विचारों को जाना और हमने हमारे हमारे और किसानों का विचारों का आदान प्रदान रहा। इसमें हमने पाया कि ये जो एरिया है जहाँ पर धान बोते हैं, धान के बाद में गेहूँ बोते हैं, तो ये लोग काफ़ी मेहनत करते हैं, लेकिन धान की जो बुआई करते हैं उसके बाद में जो कटाई करते हैं वो पंद्रह नवंबर तक चली जाती है, कभी पूरा नवंबर भी लग जाता है। तो जो बुआई करते हैं गेहूं का वो थोड़ा सा देरी हो जाती है, उसकी वजह से ये इनका थोड़ा सा जो उत्पादन का स्तर है वो कम रहता है। अन्यथा यहाँ के किसान काफ़ी मेहनती और काफ़ी जागरूक है अपनी नई प्रजातियों को लेके, और चाहे वो फर्टिलाइज़र मैनेजमेंट हो चाहे वीड मैनेजमेंट हो, इन लोगों को काफ़ी ज्ञान है। लेकिन जो कंपेरेटिवली जितना गेहूं का उत्पादन स्तर रहना चाहिए वो थोड़ा सा कम रहता है और उसकी वजह यही है कि थोड़ा सा देरी से बुआई ये लोग करते हैं। आ, आ, इसके अलावा मैं हम जो ये आप ये देख रहे होंगे खेत पीछे इनमें अच्छी फसल खड़ी है और लगातार ये लोग किसान लोग यहाँ के वैज्ञानिकों के संपर्क में रहते हैं, जिसके तहत जिसकी वजह से इनको नई प्रजातियाँ टाइम से मिलती रहती है और अच्छा उत्पादन ले रहे हैं। इनका हम हम और आगे यहाँ पर निरीक्षण करते रहेंगे और इनको नई प्रजातियाँ टाइम से प्रोवाइड करवाते रहेंगे।
कंपनी का प्रभाव तो पड़ेगा, लेकिन किसान भाई कहीं अच्छी किस्म का उपयोग करें, और अच्छे से खेती करें तो इस चीज़ को मिटिगेट किया जा सकता है, इस चीज़ का प्रभाव कम किया जा सकता है। बिलासपुर कृषि में कृषि महाविद्यालय अनुसंधान केंद्र जो है उसमें मैं गेहूं परियोजना में प्रमुख वैज्ञानिक के पद पे कार्य करता हूं और पूरे छत्तीसगढ़ में गेहूं के उत्पादन और गेहूं के किन किन किस्मों का यहाँ पे खेती होना चाहिए इसके बारे में जानकारी देता हूँ। पिछले एक दो सालों में बिलासपुर केंद्र से छत्तीसगढ़ के किसानों के लिए हमने ये कनिष्का किस्म, जिसका number C G one zero two nine है, ये विकसित किया है। ये किस्म जो है देर से सिंचित अवस्था में बोने के लिए बहुत अच्छी है। इस साल हमने एक किस्म निकाली है जिसका नाम हमने विद्या रखा है, C G one zero three six इसका नंबर है। ये किस्म जो है, इस किस्म से चपाती बहुत अच्छी बनती है। अगले सालों में किसानों के लिए यह बीज उपलब्ध होगा। तो बिलासपुर में जो गेहूं अनुसंधान परियोजना है वो अपने छत्तीसगढ़ के कृषकों में गेहूं के अधिक उत्पादन को प्रोत्साहित करने के लिए लगातार प्रयासरत है और इस दिशा में वो सफल हो रहा है और नई नई किस्में विकसित कर रहा है। और किसानों के लिए हम ये कहना चाहेंगे कि गेहूं के साथ साथ जैसे किसान भाई सरसों लगा रहे हैं या रबी की जो कोई भी फसल लगाते हैं उसकी समय से बुआई करें, समय से बुआई करें। 15 नवंबर से 15 दिसंबर के बीच रबी मौसम में लगने वाली सारी फसलों की वो बुआई कर लें। उससे देर करेंगे तो उन्हें उत्पादन में कमी होगी, कीड़े मकोड़ों में बढ़ोतरी होगी। तो किसान भाइयों को दूसरी एक प्रमुख सलाह ये है कि समय से बिजाई करें। 15 नवंबर और 15 दिसंबर के बीच रबी मौसम की सभी फसलों की बुआई कर लें।
देखिए, गेहूं एक अत्यंत महत्वपूर्ण खाद्य फसल है, ये सब हम जानते हैं और इसका खाद्य सुरक्षा में, देश की खाद्य सुरक्षा में बहुत बड़ा महत्व है। आज यहाँ श्रीमान संजू जी के फील्ड पे प्रक्षेत्र भ्रमण किया, किसान गोष्ठी भी की। आप भी देख सकते हैं पीछे सी जी दस उनतीस का डेमोन्स्ट्रेशन प्लॉट लगा हुआ है, काफ़ी अच्छा प्लॉट है। तो मेरा तो बस यही कहना है कि एक तो किसान भाई नई से नई किस्म का उपयोग करें। अखिल भारतीय गेहूं एवं जौ अनुसंधान परियोजना के अंतर्गत शोध होने के बाद जो भी किस्म करनाल केंद्र से आ, हमारे माननीय अथॉरिटीज़ की निगरानी में रिलीज और नोटिफाइड होती हैं तो उस पर बड़ा ध्यान दिया जाता है। उसमें बीमारी, उसमें उपज और गुणवत्ता के लिए काम करके ये फसलें विकसित होती हैं, प्रजातियां विकसित होती हैं। तो किसान भाई नई से नई किस्म का जो बीज है वही लें। दूसरा, जैसा कि गोष्ठी में भी हमने बात की, समय से बिजाई करें और जो जितने भी न्यूट्रिएंट्स आवश्यक हैं मिट्टी की जांच कराने के बाद उनका सदुपयोग करें और पानी का सिंचाई प्रबंधन का समय से ध्यान दें, क्योंकि यहाँ थोड़ा सा हीट का एरिया है, गर्मी रहती है, वातावरण के गेहूं की थोड़ी जो।
फसल है उसको थोड़ी शुरू में अधिक देखभाल की ज़रूरत होती है। तापमान अधिक हो जाने की वजह से कल्ले फूटने की, कम कल्ले फूट सकते हैं या दूसरी अन्य समस्याओं का भी सामना कर सक, करना पड़ सकता है। तो बाकी की यहाँ थोड़ी चर्चा में ये भी चीज़ एक सामने आई कि सरसों भी एक थोड़ा सा विकल्प है। उसके बारे में जो भी हमारा सिस्टर कंसर्न इंस्टीट्यूट है उसको हम किसान भाइयों की बात पहुँचा देंगे। बाकी गेहूँ गेहूँ के मसले में जो भी यहाँ के किसान भाइयों के फीडबैक है वो हम अपने निदेशक से भी साझा करेंगे और काफ़ी अच्छा प्रयास है किसानों का यहाँ गेहूँ की खेती के लिए और इसमें जो भी हर संभव मदद हमारे संस्थान के माध्यम से हो पाएगी हम जरूर करेंगे। धन्यवाद।
ग्राम सोमनी में उन्नत कृषक संजय कश्यप ने अपने खेत में इस प्रजाति के बीज का उपयोग कैसे है किया जाए, इसकी विस्तार पूर्वक जानकारी दी।
किसान भाइयों को मेरा सबसे पहले नमस्कार। मैं विगत 12-15 साल से खेती कर रहा हूँ, जिसमें लगभग 10 आठ साल हो गया जिसमें मैं गेहूँ का फसल करता हूँ। तो एक मेरा मित्र है जो एमपी में रहा करता था, वो अभी सर्विस में था, रिटायरमेंट होकर एमपी चला गया। तो उसी से बात करते करते मेरे को चर्चा में बात आया। इसके पहले हमारे किसान और पूर्वज लोग पहले एक एकड़ में चार से पाँच कुंटल गेहूँ का उत्पादन लेते थे और उस समय उन लोग गेहूँ में चालीस किलो के आसपास बीज का उपयोग करते थे। तो वो भाई साहब से मेरे संपर्क होने के बाद मैं गेहूँ का जब पहले साल उत्पादन किया तो मैं 80 किलो के आसपास गेहूँ प्रति एकड़ के हिसाब से मैं बुआई किया था। उस समय मैं मैं साढ़े सत्रह कुंटल के आसपास पर एकड़ के हिसाब से गेहूँ का उत्पादन लिया था। उसके बाद मेरा संपर्क ये कृषि विश्वविद्यालय बिलासपुर अग्रवाल, डॉक्टर अग्रवाल साहब से हुआ। उसने नए नए वैरायटी निजात करके मुझे बोने के लिए दिया, जिसमें इस साल मैं कनिष्का 1029 लगाया हूँ, जो बहुत अच्छा गेहूँ दिख रहा है। उत्पादन आने पर ही पता चलेगा, लेकिन जिस हिसाब से अभी पेड़ पेड़ का ग्रोथ है और बाली जो दिख रहा है, कम से कम 15 से सत्रह कुंटल के आसपास आने की संभावना है। और मैं किसान भाइयों से चाहूँगा इसी प्रकार के गेहूँ जो प्रोडक्शन दे, ऐसे गेहूँ को लगाना चाहिए और आपस में एक दूसरे से चर्चा करके वैज्ञानिक जो हैं हमारे उससे चर्चा कर कुरा के ऐसे गेहूँ लगाए जिसमें किसान को अधिक से अधिक लाभ प्रदाय हो। इस टाइप का फसल लेने से हमारे आर्थिक स्थिति सुदृढ़ होगा। धन्यवाद।
इस अवसर पर चरोदा निगम के महापौर, मंडल अध्यक्ष सहित क्षेत्र के जनप्रतिनिधि एवं किसान उपस्थित रहे। वहीं उपस्थित कृषि वैज्ञानिकों ने फसल की उपयोगिता की जानकारी किसानों को भी दी। ग्रैंड ACN न्यूज के लिए शैलेंद्र खरे की रिपोर्ट।